अस्सलामुअलैकुम, welcome to Atifa's recipes. आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही Delicious Dessert जो बहुत ही आसान है, 10 मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। ये आप ज़रूर ट्राई करें, ये सबको बहुत पसंद आने वाला है। चलिए जल्दी से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे आधा कप पानी। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टीस्पून इंस्टेंट कॉफ़ी और एक टीस्पून चीनी। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम लेंगे एक Bread का स्लाइस, इस तरह से बीच में रख देंगे और साइड्स को भी Bread के स्लाइसेस से हम कवर कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा कॉफ़ी का सिरप जो हमने रेडी किया था। इस तरह से आप सारे तमाम Bread के स्लाइसेस को थोड़ा-थोड़ा करके डाल दें ताकि ये Bread कॉफ़ी के सिरप में सोक हो जाए। अब हम इसको साइड पे रख देंगे। अब हम लेंगे एक सॉस पैन, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर और फिर इसमें हम ऐड करेंगे पाव कप Milk पाउडर और आधा कप चीनी और पाव कप कोकोआ पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक कप मैंने यहाँ पे दूध लिया है, इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहें। पहले हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये एक स्मूथ बैटर रेडी हो जाएगा तब हम इसमें बाकी का सारा दूध इसमें मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पे एक कप और आधा कप दूध यूज़ किया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे मीडियम हीट पर पकाएंगे और स्टर करते रहेंगे जब तक ये थिक ना हो जाए। देखिए हमारा ये मिक्सचर कितना थिक हो गया है। ये एक्चुअली ये हमारी Chocolate Pudding है जो बिल्कुल तैयार हो गई है, एकदम thick creamy, texture is perfect. अब हम इसमें ऐड करेंगे पाव कप Chocolate जो कि ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पे डार्क Chocolate यूज़ किया है। आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फ्लेम को बंद कर दें। अब हम इस Pudding को Bread के ऊपर एक लेयर डाल देंगे। इस Pudding को हमें जल्दी से डालना होगा और जल्दी से स्प्रेड करना होगा। इसे हम इवन से स्प्रेड कर देंगे और थोड़ा सेट होने के लिए साइड पे रख देंगे। अब हम लेंगे एक कप चिल्ड व्हिपिंग क्रीम। इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून चीनी और इसे अच्छे से विप कर लेंगे। मैंने यहाँ पे इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ किया है, आप नॉर्मल हैंड ब्लेंडर से भी इसे विप कर सकते हैं। इसे हम तब तक विप करेंगे जब तक ये थिक ना हो जाए। देखिए हमारी क्रीम बिल्कुल थिक हो गई है। अब हम इसे बंद कर देंगे। अब हम इस विप्ड क्रीम को हमारे Chocolate Pudding के ऊपर स्प्रेड कर देंगे।
इसे हम इवनली स्प्रेड कर देंगे और कोकोआ पाउडर डस्ट कर देंगे इस तरह से। और फिर इसे हम सेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे थ्री आवर्स के लिए, या फिर आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। अब हम इसे कट करेंगे। देखिए हमारी Pudding अच्छे से सेट हो गई है। इसके लेयर्स आप देख सकते हैं। इसे हम सर्व करेंगे और ठंडी ठंडी Dessert को एंजॉय करेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार एकदम लाइट सा Dessert बनता है। आप इस Dessert को किसी भी ओकेशन में या फिर अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ रहे हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं। तो try this unique and delicious dessert recipe. और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।